हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका आप ही के अपने चैनल के ऊपर एक बार फिर से। फ्रेंड्स, साल 2021 में कितनी बार होगी जेई मेंस परीक्षा, कब होगा नीट, पढ़े डिटेल में। तो एक न्यूज आई है, इसके अंदर फ्रेंड्स neet 2021 से जुड़ी कुछ जानकारी दे रखी है। सीबीएसई बोर्ड 4 मई से 10 जून तक कक्षा 10 और 12 की बोर्ड परीक्षाएँ आयोजित करेगा। बोर्ड परीक्षा में देरी से मेडिकल कॉलेजों में दाखिले के लिए आयोजित होने वाली नीट परीक्षा पर प्रभाव पड़ सकता है। तो क्या-क्या इफेक्ट पड़ेंगे फ्रेंड्स, ये हम जान लेते हैं। नई दिल्ली केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने 31 दिसंबर को केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई की साल 2021 की परीक्षा की तारीखों का ऐलान कर दिया है। सीबीएसई बोर्ड 4 मई से 10 जून तक कक्षा 10 और 12 की बोर्ड परीक्षाएं आयोजित करेगा तथा इनके परिणाम 15 जुलाई तक घोषित कर दिए जाएंगे। जाहिर है बोर्ड परीक्षा में देरी से मेडिकल कॉलेजों में दाखिले के लिए आयोजित होने वाली नीट परीक्षा पर प्रभाव पड़ सकता है। अगर दोस्तों आप कर रहे हैं महाराष्ट्र सीईटी 2022 के लिए प्रिपरेशन, तो इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग platform Unacademy आपके लिए लेके आया है मैराथन क्लासेज। अगर फ्रेंड्स आप इन मैराथन क्लासेज के अंदर एनरोल करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिया गया ये कोड EXAMINFO आपको यूज करना होगा और आप इन मैराथन क्लासेज के अंदर एनरोल कर जाओगे। ये मैराथन क्लासेज जो है महाराष्ट्र सीईटी 2020 के लिए एवरी Saturday को होती है, जिसके अंदर इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ने का आपको मौका मिलता है, जैसे कि Atul sir, Prayag sir, Swati ma'am और प्रार्थना मैम। ये जो है अपनी अपनी कैटेगरी के अंदर बहुत ही अच्छे टीचर हैं और आपको एक अच्छी गाइडेंस के द्वारा जो है MHT CET 2022 crack करने में हेल्प करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहां पर जाकर आप जब एनरोल करोगे तो वो एक कोड मांगेगा, जो कि आप स्क्रीन पर दिया गया कोड आपको वहां पर डालना है EXAMINFO, और आप इन मैराथन क्लासेस के अंदर एनरोल कर जाओगे। और आप Unacademy के ऊपर महाराष्ट्र सीईटी के लिए प्लस subscription भी ले सकते हैं। अगर ये कोड स्क्रीन पर दिया गया यूज करते हैं तो आपको वहां पर 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। 2700 के अंदर आप 1 मंथ का प्लान यहाँ पर ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको महाराष्ट्र सीईटी की प्रिपरेशन करनी है Unacademy platform पर, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक दे दिया है, वहां पर जाकर के आप इन फ्री मैराथन क्लासेस के अंदर एनरोल कर पाएंगे। नीट परीक्षा पर प्रभाव, तो क्या-क्या इफेक्ट देखने को मिलेंगे वो हम जान लेते हैं। मेडिकल कॉलेजों में दाखिले के लिए आयोजित होने वाली नीट परीक्षा आमतौर पर मई में आयोजित होती रही है। देखना होगा कि शिक्षा मंत्रालय की ओर से नीट को समय पर आयोजित किए जाने के लिए आने वाले वक्त में क्या इंतजाम किए जाएंगे। और एक और सवाल जो बना हुआ है, नीट परीक्षा ऑनलाइन होगी या फिर ऑफलाइन होगी।
और जैसा कि एनटीए ने हेल्थ मिनिस्ट्री को बोला है, अगर दो बार एग्ज़ाम करवाना है तो वो केवल ऑनलाइन के माध्यम से ही करवाया जा सकता है। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट्स का मानना है कि एग्ज़ाम जो है ऑफलाइन ही होना चाहिए, चाहे एक ही बार क्यों न हो जाए। तो इससे पहले पोखरियाल ने 10 दिसंबर को किए लाइव के दौरान कहा था कि नीट परीक्षा ऑनलाइन या ऑफलाइन आयोजित किए जाने के सवाल पर जवाब दिया था। अभी तक तो ऑफलाइन परीक्षा ही ली है, आगे ये परीक्षा ऑनलाइन होगी या नहीं ये इस बात पर निर्भर करता है कि कितने छात्रों से ये सुझाव आता है और इसके आयोजित किए जाने को लेकर क्या विकल्प निकलता है, फिर उस आधार पर फैसला लिया जाएगा। जेईई मेंस परीक्षा 2021 से साल में चार बार होगी। इंजीनियर कॉलेजों में दाखिला के लिए जेईई मेंस परीक्षा वर्ष 2021 से वर्ष में चार बार आयोजित की जाएगी। इसका पहला संस्करण 23 से 26 फरवरी 2021 तक होगा। इसके बाद यह मार्च, अप्रैल और मई में आयोजित होगी। तो फ्रेंड्स, ये यहाँ पर बता रखा है कि आपकी जो नीट की परीक्षा है फ्रेंड्स, वो जो है अब जून तक के लिए तो पोस्टपोन हो ही हो गई है, मिड जून तक। और जैसे ही जून तक की पोस्टपोन हुई है, उससे ये भी साफ लग रहा है कि ट्वाइस होने के चांसेस जो है वो अब ना के बराबर हो गए हैं। लेकिन अगर ऑनलाइन एग्जाम होता है तो जून और जुलाई के अंदर ये परीक्षा ली जा सकती है। आपका क्या मानना है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। क्या आप चाहते हैं एग्ज़ाम ऑनलाइन हो और दो बार हो, या फिर आप ऑफलाइन के साथ एक ही बार एग्ज़ाम करवाने के पक्ष में हैं? इसके बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.